Hello everyone, welcome to my channel one vision MBBS। तो इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं Rectus Sheath की एनाटॉमी को। देखिए, Rectus Sheath को हम पांच पॉइंट में समझने वाले हैं। सबसे पहले हम देखेंगे उसकी डेफिनेशन या फिर आप कह सकते हैं उसके Introduction. बाद में पढ़ेंगे हम उसके Features के बारे में। उसके बाद हम देखने वाले हैं Rectus Sheath का Formation किस तरह से होता है, और फिर हम देखेंगे उसके कंटेंट और फंक्शन को। और इसी देखिए ये डायग्राम और इसी डायग्राम से हम पूरी की पूरी Rectus Sheath को अच्छी तरह से समझने वाले हैं। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम हमारी Rectus Sheath को। Definition, it is an aponeurotic sheath covering the rectus abdominis muscle. देखिए डायग्राम से समझते हैं, क्या साथ में देखते जाते हैं। एपोन्यूरोटिक शीथ मतलब कि क्या हुआ, एपोन्यूरोसिस से बनी हुई शीथ जो हमारी रेक्टस एब्डोमिनिस मसल को कवर करती है। देखिए ये हमारी Abdomen का क्या है, सजाइटल सेक्शन है। तो देखिए यहाँ पे हमें दिखती है हमारी रेक्टस एब्डोमिनिस मसल को। तो इस मसल को आगे से और पीछे से कवर करने वाले एपोन्यूरोसिस को हम कहते हैं Rectus Sheath. देखिए ये एंटीरियर वॉल है और ये है हमारी posterior wall of rectus sheath. Okay, यह हो गई उसकी definition. It is derived from the flat muscle of anterior abdominal wall. मतलब कि Rectus Sheath है वो एपोन्यूरोसिस से बनी हुई है और जो हमारे एपोन्यूरोसिस है वो मसल में से निकलते हैं। तो इसीलिए यहाँ पे लिखा है कि जो Rectus Sheath है वो flat muscle of anterior abdominal wall में से बनी हुई है। कौन कौन से flat muscle? External oblique, internal oblique और ट्रांसवर्स एब्डोमिनिस। अब बात करते हैं हम Rectus Sheath की वॉल की। तो उसमें कितनी वॉल है? दो वॉल है। एक एंटीरियर साइड है वो एंटीरियर वॉल और पोस्टीरियर साइड प्रेजेंट है वो पोस्टीरियर वॉल। अब हम देखते हैं features of the rectus sheath. तो देखिए Rectus Sheath के Features में हमें देखना है एंटीरियर वॉल और पोस्टीरियर वॉल के बारे में। ओके, तो देखिए एंटीरियर वॉल के Features को हम देखें तो एंटीरियर वॉल कैसी है, कंप्लीट है। कंप्लीट का मतलब क्या हुआ, देखिए यहाँ पे कि जो एंटीरियर वॉल है हमारी वो पूरे के पूरे रेक्टस एब्डोमिनिस मसल को कवर करती है। ओके, मतलब कि उसके ओरिजिन से लेके उसके इंसर्शन तक पूरा रेक्टस एब्डोमिनिस मसल को एंटीरियरली कवर करती है। जबकि पोस्टीरियर वॉल देखते हैं तो देखिए ये हमारी कोस्टल मार्जिन है और यहाँ पे हमारी आर्क्यूएट लाइन प्रेजेंट होती है। तो देखिए Above the above the costal margin and below the arcuate line हमारी जो पोस्टीरियर वॉल है वो डेफिशिएंट होती है। ओके, तो इसीलिए यहाँ पे लिखा है कि जो हमारी एंटीरियर वॉल है वो कैसी होती है, कंप्लीट, और जो पोस्टीरियर वॉल है हमारी इनकम्प्लीट होती है। It is deficient above the costal margin and below the arcuate line. Okay, तो ये पॉइंट आपको समझ में आ गया। अब सेकंड पॉइंट है कॉम्पोजिशन इज वेरिएबल, और पोस्टीरियर वॉल में भी यही लिखा है कॉम्पोजिशन इज वेरिएबल। इसका मतलब क्या हुआ कि जो हमारी एंटीरियर वॉल और पोस्टीरियर वॉल दोनों ही डिफरेंट डिफरेंट मसल के एपोन्यूरोसिस से बनी हुई है, वो हम उसके Formation में देखने वाले हैं। थर्ड पॉइंट है anterior wall is firmly adherent to tendinous intersection of rectus abdominis muscle. तो देखिए डायग्राम से हम देखते हैं कि जो हमारी एंटीरियर वॉल है वो रेक्टस एब्डोमिनिस मसल के साथ फर्मली एडहरेंट होती है by this tendinous intersection. Okay, तो यही कह रहा है हमारा तीसरा पॉइंट। और जब हम पोस्टीरियर वॉल में देखते हैं तो it is free from rectus abdominis muscle, मतलब कि उसके साथ फर्मली एडहरेंट नहीं होती। अब हम देखते हैं एंटीरियर और पोस्टीरियर वॉल की लेटरली और मीडियली एक्सटेंशन के बारे में। अगर हम लेटरली बात करें तो जो हमारी एंटीरियर और पोस्टीरियर वॉल है both are extend up to the linea semilunaris. Okay, कहाँ तक एक्सटेंड होती है? लीनिया सेमिल्यूनारिस तक एक्सटेंड होती है। अगर हम लीनिया सेमिल्यूनारिस क्या है तो जो हमारी tip of ninth costal cartilage से वो स्टार्ट होती है up to the pubic tubercle. Okay, इन दोनों के बीच में हमारी प्रेजेंट होती है लीनिया सेमिल्यूनारिस। ओके, और यहीं तक एक्सटेंड होती है हमारी एंटीरियर और एंड पोस्टीरियर वॉल लेटरली। अब हम बात करें एंटीरियर और पोस्टीरियर वॉल का medial extension. In the mid line both anterior and posterior wall are fuse and form a linea alba. मतलब कि लीनिया अल्बा के अब हम एक्सटेंशन की बात करें तो वो कहाँ से कहाँ तक होता है? जीफोइड प्रोसेस से स्टार्ट होके up to the pubic symphysis and pubic crest तक होता है। देखिए हम समझते हैं लीनिया अल्बा को। देखिए ये है हमारी सबसे पहले एक्सटर्नल ऑब्लिक, फिर हमारी इंटरनल ऑब्लिक, उसके दो lamina, anterior side anterior lamina, posterior side posterior lamina, और ये हमारी ट्रांसवर्स एब्डोमिनिस मसल। देखिए ये सारी का सारी मसल अगर मीडियल साइड पे जाके क्या हो जाती है, फ्यूज हो जाती है और क्या फॉर्म करती है, लीनिया अल्बा का Formation करती है। ओके, तो यही बता रहा है यहाँ पे। तो ये हो गया हमारे features of the rectus sheath के बारे में।
अब हम देखते हैं Rectus Sheath के Formation के बारे में। ओके, तो देखिए Formation हमको तीन पॉइंट में समझना है। सबसे पहले above the costal margin, between the costal margin and arcuate line और below the arcuate line. Okay, इन तीन पॉइंट में हमें Formation समझना है। तो सबसे पहले देखते हैं मतलब कि Formation किसका, Rectus Sheath की एंटीरियर और पोस्टीरियर वॉल का ही। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि अबव the costal margin इन दोनों का Formation कैसे होता है। Above the costal margin, anterior wall is formed by the aponeurosis of external oblique and posterior wall is deficient. Okay, और इसी डेफिशिएंट होने की वजह से क्या होता है, rectus muscle directly contact with fifth, sixth, seventh costal cartilage. देखिए डायग्राम से हम समझते हैं। देखिए ये है हमारी अबव the costal cartilage. तो एंटीरियर वॉल किससे बनी हुई है, एक्सटर्नल ऑब्लिक की एपोन्यूरोसिस है, जबकि पोस्टीरियर वॉल हमारी डेफिशिएंट है। उसका मतलब क्या हुआ कि जो रेक्टस एब्डोमिनिस मसल है वो हमारी फिफ्थ, सिक्स्थ और सेवन्थ कोस्टल कार्टिलेज पर डायरेक्टली कांटेक्ट में होता है। ओके, अब हम बात करते हैं दूसरा पॉइंट, कौन सा हमारा, कि between the costal margin and arcuate line. तो एंटीरियर वॉल की बात करें, मतलब कि इन इस इन दोनों के मीन्स इन दोनों के बीच में हम एंटीरियर वॉल की बात करें तो anterior wall is form by aponeurosis of external oblique and anterior lamina of internal oblique. Okay, क्योंकि हमें पता है ना कि internal oblique anterior side anterior lamina देता है, पोस्टीरियर साइड पोस्टीरियर लेमिना, तो हमारी एंटीरियर वॉल फॉर्म करता है हमारा anterior lamina of internal oblique. और अब पोस्टीरियर वॉल की अगर बात करें तो posterior wall is form by posterior lamina of internal oblique and transverse abdominis muscle का एपोन्यूरोसिस। ओके, देखिए मैंने यहाँ पे यही लिखा है। अब हम बात करते हैं below the arcuate line. Below the arcuate line anterior wall is form by external oblique, internal oblique and transverse abdominis muscle के एपोन्यूरोसिस से बनता है। और यही एंटीरियर वॉल में जो हमारा इंटरनल ऑब्लिक और ट्रांसवर्स एब्डोमिनिस का जो एपोन्यूरोसिस है वो एक दूसरे के साथ फ्यूज हो जाता है। ओके, ये हो गया एंटीरियर वॉल की बात। अगर हम पोस्टीरियर वॉल की बात करें बिलो the arcuate line तो posterior wall is deficient. Okay, कैसी होती है, डेफिशिएंट। तो और डेफिशिएंट होने की वजह से क्या होता है कि जो हमारा रेक्टस एब्डोमिनिस मसल है वो डायरेक्टली कांटेक्ट में आता है किसके, फेशिया ट्रांसवर्सालिस से। ओके, तो ये हो गया हमारे Rectus Sheath के Formation के बारे में। ओके, देखिए हमने आगे पढ़ा था ना क्या कि जो हमारा वॉल का जो कॉम्पोजिशन है वो वेरिएबल है। तो यही दिखा रहा है ना कि देखिए तीनों पॉइंट में देखिए अलग अलग मसल के कॉम्पोजिशन से बनता है हमारा वॉल। अब देखिए हमने पढ़ा कोस्टल मार्जिन तो हमें पता होता है, लेकिन आर्क्यूएट लाइन का मतलब क्या है। देखिए हम आर्क्यूएट लाइन को अच्छी तरह से समझते हैं। आर्क्यूएट लाइन को हम लीनिया सेमी सर्कुलरिस भी कहते हैं और फोल्ड ऑफ डगलास भी कहते हैं। देखिए आगे हमने देखा था, देखिए यहाँ पे आगे हमने यहाँ पे देखा था लीनिया सेमी ल्यूनारिस, जबकि यहाँ पे है लीनिया सेमी सर्कुलरिस। ओके, दोनों में कंफ्यूज मत होना। तो हम देखते हैं आर्क्यूएट लाइन के बारे में। तो it is a lower limit of posterior wall of rectus sheath. Okay, it is concave downwards. देखिए ये हमारी आर्क्यूएट लाइन है तो डाउनवर्ड साइड कैसी होती है, कॉनकेव होती है। और आप ये भी लिख सकते हैं it is convex upward. It present midway between the umbilicus and pubic symphysis. मतलब कि आपको अगर आर्क्यूएट लाइन को पहचानना है तो वो कहाँ पे प्रेजेंट होता है, अम्बिलिकस से स्टार्ट करके प्यूबिक सिम्फाइसिस के जो बीच वाला पॉइंट होता है वहां पे प्रेजेंट होती है हमारी arcuate line. And last point, inferior epigastric artery है वो हमारी Rectus Sheath में एंटर करती है in front of the arcuate line. Okay, ये हम कंटेंट में भी देखने वाले हैं। तो this is the all about of function of rectus sheath. अब हम देखते हैं content of the rectus sheath. Okay, तो देखिए कंटेंट में हमें सिर्फ चार ही देखने हैं, muscle, artery, vein and last में हम देखेंगे नर्व्स। तो सबसे पहले देखिए कौन कौन से मसल प्रेजेंट होते हैं, देखिए ना आप यहाँ से ही देख लीजिए। सबसे पहला तो है हमारा रेक्टस एब्डोमिनिस मसल, और हमें पता है कि <clears throat> रेक्टस एब्डोमिनिस है उसकी जो लोअर पार्ट में एंटीरियर साइड कभी कभी ओकेशनली क्या प्रेजेंट होता है, पायरामिडलिस मसल। ओके, तो अगर वो प्रेजेंट होगा तो वो भी इसके कंटेंट में आएगा। ओके, फिर है हमारी आर्टरी। ओके, देखिए ना डायग्राम से ही देख लेते हैं। देखिए आपको क्या कौन कौन सी आर्टरी दिख रही है, ये है हमारी सुपीरियर एपिगैस्ट्रिक आर्टरी और ये है हमारी इंफीरियर एपिगैस्ट्रिक आर्टरी। तो दो आर्टरी है। अब हम देखते हैं कि ये दोनों आर्टरी है किस तरह से हमारी Rectus Sheath में एंट्री करती है। तो जो हमारी सुपीरियर एपिगैस्ट्रिक आर्टरी है वो हमारे डायफ्राम है उसका जो कोस्टल और जीफॉइड ओरिजिन होता है उन दोनों ओरिजिन के बीच में से पास करती है हमारी सुपीरियर एपिगैस्ट्रिक आर्टरी और देन एंटर करती है हमारी Rectus Sheath में। जबकि इंफीरियर एपिगैस्ट्रिक आर्टरी है और जो हमारी आर्क्यूएट लाइन है उसके फ्रंट में से पास करके Rectus Sheath में एंट्री करती है। ओके, यही लिखा है देखिए।
Superior epigastric artery entry in sheath between costal and xiphoid origin of diaphragm and inferior epigastric artery कहाँ से? Pass in front of arcuate line. Next है हमारी वेन। ओके, कौन कौन से? Superior epigastric vena comitans and inferior epigastric vena comitans. तो जो सुपीरियर एपिगैस्ट्रिक वेना कमिटेंस है वो किसको में ज्वाइन होती है, मतलब कि drain into internal thoracic vein, and जो इंफीरियर एपिगैस्ट्रिक वेना कमिटेंस है it drain into external iliac vein. Last content is nerve. कौन कौन सी? Terminal part of lower six thoracic nerve, मतलब कि लोअर सिक्स थोरेसिक नर्व का टर्मिनल पार्ट है वो हमारी Rectus Sheath में एंटर करता है। तो लोअर सिक्स में से जो लोअर फाइव नर्व्स है वो कौन सी है? इंटरकोस्टल नर्व है, और जो लास्ट बची एक नर्व है वो हमारी सब कोस्टल नर्व है। ओके, तो this is the all about of content of rectus sheath. अब हम देखते हैं फंक्शन ऑफ Rectus Sheath के बारे में। तो जो हमारा Rectus Sheath है वो क्या करती है? जो हमारे रेक्टस एब्डोमिनिस मसल है उसकी एफिशिएंसी को बढ़ा देती है, ये पहला फंक्शन है। और दूसरा फंक्शन है rectus sheath maintain the strength of anterior abdominal wall. तो this is the all about of rectus sheath. देखिए Rectus Sheath में सबसे पहले हमने Definition देखी, उसके बाद हमने Features देखा, तो उसमें हमने देखा एंटीरियर वॉल और पोस्टीरियर वॉल के बारे में। फिर हमने देखा Formation की Rectus Sheath की जो वॉल है उसका Formation किस तरह से होता है। बाद में हमने देखा कंटेंट और फंक्शन को। ओके, और अगर पूछा जाए तो इसी पॉइंट में आपको लिखना है और यही डायग्राम बनाने हैं। Okay, thank you everyone, thank you for watching this video and keep watching. और अगर आपको यह नोट्स चाहिए तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन पे दे दी है, आप वहां से मेरे सोशल मीडिया ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं। और ये वीडियो आपको कैसी लगी आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं।